जय शंकर की, जय शंकर की, जय शंकर की, जय शंकर की।
ओम नमः शिवाय। Shiv Tantra Jyotish में आपका स्वागत है। ज्योतिष एवं वैद्य सम्राट स्वर्गीय दरबारी लाल शर्मा जी के पांचवी पीढ़ी के तंत्राचार्य शास्त्री लोकेश पागल। जी हाँ, आपका दोस्त, आपका भाई, आपका मित्र, आपके परिवार का सदस्य हूँ। आप मेरा परिवार हैं। अपने परिवार में, अपने घर के आंगन में कुछ कहने के लिए आया हूँ मोबाइल के माध्यम से। देखिए, जैसा कि यूट्यूब पर बाढ़ आ रखी है तांत्रिकों की, बाबाओं की, मौलवियों की, भक्तों की, लेकिन कभी आपने ये सोचा है वो लोग विशेष समय पर अपने लिए ही करते हैं। जैसे दिवाली हुआ, होली हुआ, नवरात्र हुआ, सूर्य ग्रहण हुआ, चंद्र ग्रहण हुआ। लेकिन ये आपका दोस्त, आपका भाई अपने लिए तो कर ही रहा है, आपके लिए भी कर रहा है। 21 जून 2020 को जो सूर्य ग्रहण पड़ रहा है, 870 साल बाद वो योग है। एक चंद्र ग्रहण पहले निकल गया है, एक बाद में आएगा, उसके बीच में ये सूर्य ग्रहण है। और मैं पहले भी बता चुका हूँ, जैसे एक सूर्य अंधकार को खत्म कर देता है पूरे दुनिया से, पूरी सृष्टि से, वैसे ही सूर्य ग्रहण में भजन भाव जाप पाठ करने का करोड़ों सूर्य के बराबर फल मिलता है माँ गंगा के तट पर। यानी कोई घर पे करता है तो दस हजार गुना मिलता है, देवालय में करता है एक लाख गुना मिलता है, शमशान निर्जन स्थान पर दस लाख गुना मिलता है, और माँ गंगा के किनारे पर करोड़ों गुना फल प्राप्त होता है। ऐसे ही अगर एक करोड़ सूर्य एक साथ निकले तो कितना उजाला होगा। वैसे ही जिंदगी में रिएक्शन एक्शन होता है, ये डेफिनेटली इसमें कुछ भी झूठ नहीं है। तो अपने लिए तो हम कर ही रहे हैं, लेकिन आपके लिए भी हमने दुर्गा सप्तशती का पाठ और कनक धारा का रखा है। जो व्यापारी हैं, स्पेशल व्यापार के लिए ही, लक्ष्मी आकर्षण के लिए कनक धारा के हैं। और ऑल सॉल्यूशन, आपके जीवन की हर प्रकार की सॉल्यूशन के लिए हमारे यहाँ दुर्गा सप्तशती का पाठ हो रहा है माँ गंगा के तट पर, जो आपको संकल्प लेते समय का वीडियो दिखाया जाएगा, क्योंकि पूरा तो बहुत लंबा समय हो जाएगा, साढ़े तीन घंटे का, उतना वीडियो नहीं दिखा सकते क्योंकि बहुत सारा बिजी रहने का माहौल होता है।
तो बहुत कहने का मतलब मेरा ये है कि बहुत सारे जो तांत्रिक हैं वो आप लोगों के लिए कुछ नहीं करते, सिर्फ अपने लिए करते हैं कि अपनी पाठ पूजा को स्ट्रांग बनाओ और पब्लिक को उल्लू बना दो। लेकिन हमारे यहाँ हम अपनी तो करते हैं, साथ में आपकी भी करते हैं। हम आपको अपनी बराबरी पर लाना चाहते हैं, हम तंत्र को उस लेवल पर ले जाने का चाहते हैं जहाँ कभी किसी युग में था सृष्टि में। भगवान शंकर ने अपने मुख से कहा था, तंत्र गलत नहीं है, लेकिन समझाने के रास्ते गलत थे कि कहीं कोई सीख न जाए। लोग ये सोचते थे कोई सीख जाएगा तो हमारे पास क्यों आएगा, हमारे पैरों में क्यों गिरेगा। वो चाहते आपको अपने पैरों का गुलाम बनाना, लेकिन हम नहीं चाहते। हम उजागर कर रहे हैं, बता भी रहे हैं, तंत्र बहुत अच्छी चीज़ है। सत्य ही शिव है, शिव ही सुंदर है, जो सुंदर है वो कभी बद स्वरूप, बद चलन, बद रूप नहीं हो सकता। तो तंत्र भगवान शंकर के मुख से निकला हुआ है। इसके दो पहलू होते हैं, एक ब्लैक मैजिक, एक वाइट मैजिक। ब्लैक मैजिक सिर्फ गलत करने के लिए होता है, किसी का मारण, सम्मोहन, उच्चाटन, वशीकरण, धन का नाश, सर्वनाश करने के लिए, जनहानि के लिए। लेकिन वाइट मैजिक उसको काटता है, सुख देता है, खुशी देता है, प्रॉब्लम को दूर करता है। तो आपका भाई वाइट मैजिक करता है आपके साथ, ब्लैक मैजिक नहीं करता। मैं उन लोगों से बात ही नहीं करता जो ब्लैक मैजिक की बात करते हैं मेरे से। मैं वाइट मैजिक करता हूँ। मुझे सुखी और खुशी देखना है, किसी की आंखों में आंसू नहीं देखना चाहता। जहाँ तक मेरी कोशिश होगी मैं यही करता रहूँगा। तो अपनी साधनाओं के साथ साथ मैं आप लोगों के लिए भी कर रहा हूँ। बड़े-बड़े मैंने विद्वान आचार्यों को बुलाया है चित्रकूट से, वृंदावन से, काशी से, जैसी मैं अवेलेबल कर पाया हूँ। तो बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा चैनल और करिए हमसे वो बात जिसका आपको इंतज़ार था। हमारे यहाँ से पाठ करने के बाद सिद्ध करके आपको 108 चावल के दाने और एक सुपारी और एक यंत्र बना के भेजा जाएगा, जिसके इफेक्ट आप खुद देखेंगे कैसे होते हैं। सुपारी को लाल कपड़े में बांध के जेब में रखना है, चावल को अपने पूजा मंदिर, अलमीरा या वर्किंग प्लेस में रखना है और यंत्र को वर्किंग प्लेस, अलमीरा और पूजा मंदिर तीनों में कहीं भी रख सकते हैं। रिजल्ट आपके हाथ होगा। तो चलिए ज़्यादा कुछ ना कहते हुए यही बताने आया था कि जो लोग अपने लिए करते हैं उनसे दूर रहें, जो आपके लिए करते हैं वहाँ आप जाएं। मैं ये नहीं कहता मेरे पास जाएं, जो और भी कोई आपके लिए करना चाह रहा है वो अच्छा है, उससे मिलिए। और जो अपनी साधना करता है इन विशेष समयों पर, वो आपका ना था, ना है, ना कभी होगा। तो Shiv Tantra Jyotish फाउंडेशन रजिस्टर्ड भारत सरकार कुछ करने के लिए जा रहा है। आप मेरे हैं, मैं आपका हूँ। कुछ गलतियां मुझसे हुई हों उन्हें क्षमा करना। अपनों को माफ़ किया जाता है, मैं आपका अपना हूँ।
ऐसे ही देखते रहिए मुझे, कोई स्वार्थ न रखिए मेरे से, बस देखते रहिए। देखेंगे आपको फ़ायदा मिलेगा। और ऐसा कोई भी तांत्रिक नहीं है जो अपनी पांचवीं पीढ़ी तक का परिचय देता हो। जो जेन्युइन है, नेचुरल है, वही दे सकता है। मैं नेचुरल हूँ, दादा परदादा का नाम लेता हूँ, अपना एड्रेस देता हूँ, लोगों से मिलता हूँ, फ़ोन भी उठाता हूँ। लेकिन वो लोग कुछ ऐसे हैं जो अपना बाप का नाम भी नहीं बताते हैं। सावधान रहिए, देखते रहिए हमारा चैनल। ओम नमः शिवाय।